एक दिन एक व्यक्ति बुद्ध के पास पहुँचा, वह बहुत अधिक तनाव में था, अनेक प्रश्न उसके दिमाग में घूम घूम कर उसे परिशान कर रहे थे जैसे आत्मा क्या है? आदमी मृत्यू के बाद कहा जाता है, स्रिष्टी का निर्माता कौन है? स्वर्गव नरक की अवधार्णा कहा तक सच है और इश्वर है या नहीं? उसे इन प्रश्नों के उत्तर नहीं मिल रहे थे जब वह बुद्ध के पास पहुँचा, तो उसने देखा कि बुद्ध को कई लोग घेर कर बैठे हैं बुद्ध कुन सभी के प्रश्नों वज जिग्यासा का समाधान अत्यंत सहच भाव से कर रहे हैं काफी देर तक यही क्रम चलता रहा, किन्तु बुद्ध धर्य पूर्वक हर एक को संतुष्ट करते रहे बेचारा व्यक्ति वहां का हाल देखकर परेशान हो गया उसने सोचा कि इन्हें दुनियादारी के मामलों में पढ़ने से क्या लाग अपना भगवत भजन करें और बुनियादी समस्याओं से ग्रस्त इन लोगों को भगाए किन्तु बुद्ध का व्यवार देखकर तो ऐसा लग रहा था मानो इन लोगों का दुख उनका अपना दुख है आखिर उस व्यक्ति ने पूछी लिया महाराज आपको इन सांसारिक बातों से क्या लेना देना बुद्ध बोले मैं ज्यानी नहीं हूँ और इनसान हूँ वैसे भी वह ज्यान किस काम का जो इतना घमंडी और आत्मकेंद्रित हो कि अपने अतरिक दूसरे की चिंता ही न कर सके ऐसा ज्यान तो अज्यान से भी बुरा है बुद्ध की बाते सुनकर व्यक्ति की उल्जन दूर हो गई उस दिन से उसकी सोच वह आचर्ण दोनों बदल गए कथा का सार यह है कि ज्यान तभी सार्थक होता है जब वह लोग कल्यान में संलगन हो